असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स वेलकम टू मैं चैनल मैट्स विट असर्ड सबसे पहले तो आपको रमजान बहुत मभारक हो रमजान का महीने शुरू हो चुका है तो इसमें आप अबादत भी करें और साथ-साथ पढ़ाई भी करें सब्सक्राइब तो शुरू करते हैं यूनिट 11 से सिंपल इक्वेशन से एक्सरसाइस 11 है देखें इसका पहला सवार है 2x प्लस 5 इस इक्वल्स तू 9 अब देखें एक्वेशन बहुत ही संपल है कैसे देखें कि 2x इसके साथ x एक वेरियेबल है और 5 और 19 देखें नंबर को नंबर की तरफ ले जाए 5 19 की तरफ चला गया यह प्लस में इधर जाके माइनस में हो गया 2x is equal to 19 minus 5 14 अब देखें x इधर ही रहा 2 इधर multiply हो रहा है इधर जाके divide हो गया 2 1 जा 2 2 7 जा 14 x is equal to 7 simple question 2 भी इसी तरह है minus 7x plus 2 is equal to 23 अब देखें नंबर को नंबर की तरफ लेके जाए ऐसे के minus 7x इधर ही रहा 2 इधर plus का है उधर जाके minus हो गया minus 7x is equal to 23 minus 2 21 अब देखें x इधर ही रहा क्योंकि हमें x find out करना है 7 उधर जाके divide हो गया minus 7 1 जा 7 minus 7 3 जा 21 x is equal to minus 3 okay now question number 3 8x minus 3 is equal to 3x plus 17 students अब देखें 8x और 3x variable variable की तरफ आ गया plus 3x इधर जाके minus 3x आ गया minus 3 जाके plus 3 हो गया 8x minus 3x की आ 5x is equal to 17 plus 3 20 अब देखें x find out करना है तो x को हम इधर ही रहने देखें 5 इधर multiply हो रहा है उधर जाके divide हो जाएगा 5 जा 5 5 जा 5 जा 20 x is equal to 4 अब एक question number 4 9x plus 4 is equal to 7x plus 12 simple 7x variable को variable की तरफ लेके आ जाएगा 7x 9x minus 7x 2x 12 plus 4 है तो minus 4 होगे 12 minus 4 8 अब देखें 2x is equal to 8 तो हमें x find out करना है x इधर ही रहने देखेंगे 2 उधर जाके divide हो जाके 2 1 जा 2 2 4 जा 8 answer आए आपका x is equal to 4 अब एक question number 5 3 into 6 minus 2 x plus 4 into 5 x minus 1 students इसमें देखें के पहले हैं मुल्टिप्लाइए करना है 3 6 है 18 minus 3 2 जा 6 plus 4 5 जा 20 plus minus minus 4 जा 4 is equal to 0 अब देखें इसमें x और x की term 2 है तो minus plus minus लेकिन साइन आएगी बड़े नमबर की तो 6 में से 20 minus गया तो 14 x plus minus minus 18 minus 4 14 साइन बड़े नमबर की आएगी अब देखें हमें 14 को हम उस तरफ लेके के साइन माइनस 14 हो गया अब हमें x find out करना है तो 14 जा मुल्टिप्लाय हो रहा है जाके divide हो जाएगा 14 बड़े 14 14 बड़े 14 तो answer आए आपका x is equal to minus 1 अब चलते कोशिन नमर 6 की जारे 3 into x minus 5 is equals to minus 2 into 4 minus x simple is that पिछले कोशिन की तरह 3 x minus 3 5 of 15 is equals to minus 2 4 is minus 8 minus minus plus plus 2 x 3 x minus 2 x x minus 15 उधर चला क्या plus 15 हो क्या plus 15 minus 8 7 answer आए आपका x is equals to 7 अब कोशिन नमर 7 minus 6 x upon 5 plus 2 x upon 15 is equals to minus 1 students इसमें देखे सबसे आसान तरीके यह है से solve करने का कि आप इनकी fraction खतम कर दें और वह कैसे होगी नहीं कि 5 और 15 क्या आते है 15 ही आते है तो पूरी equation को both sides 15 से multiply कर दें आप चाहिए तो देलेक भी सकते है कि multiply by 15 on both sides तो 15 से multiply कर दिया 5 और 5 5 से 15 खतम होगया fraction इसमें देख 15 में देख 15 15 में देख 15 कहतम और इसमें देखे है इनी 15 minus 4 से multiply हो रहे है अब 3 minus 6 से multiply होगा तो minus 18x plus 2x 15 तो कहने से लोगा is equal to minus 16 minus 18x plus 2x minus 16x is equal to minus 16 अब देखें x हमें find out करें तो x हम इदर ही रहने देंगे minus 16 को उदा करें उदर लेके कि माइनस से डिवाइट होगया और आप इसके फर्दर डिवाइट करें तो यह आपका आंसर आगा मिक्स प्रेक्शन में x is equal to 3 into 3 upon 4 देखें यह ऐसे होगा 4 3 is a 12 तो यह remainder 3 पे चाहतो 3 यह इदर आगया और यह 3 इदर आगया 4 इदर आगया तो यह अब चलते next question की जारे x upon 2 minus 6 is equal to 8 minus 2x upon 3 इसमें भी देखें taking lcm on both sides जब हम lcm लेंगे तो इदर 2 का आगया 2 यह आया तो 1 2 जा 2 तो x minus 1 2 जा 2 2 6 जा 12 is equal to 1 और 3 का आगया 3 यह आया 1 3 जा 3 3 8 जा 24 minus 2x अब दो के cross multiply करेंगे तो 3 multiply होगया x minus 12 से और 2 multiply होगया 24 minus 2x से 3 को x से multiply के 3x minus 3 12 जा 36 is equal to 2 को 24 से multiply के 48 minus 4x अब 3x minus 4x हम minus 4x को इस तरह हमें के गया x की तरफ तो plus 4x हो गया और 36 को plus कर दिया दूसरी तरफ नहीं जाकर 3x plus 4x 7x is equal to 84 अब देखें x को हमें find out करना है तो x हम इधर ही रहने देंगे 84 divided by 7 7 जा 7 जा 7 12 जा 84 x is equal to 12 students आज हम इधर तक ही रहने देतें question 1 से question 8 तक आज हमने किया उमीद करता हूँ आपको ये lecture बसे दाया होगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और साथ ही bell icon प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का notification मिल सकें विले तेहें नेक्स वीडियो में ताकि ये रहें आपने खाल, आफ़स्ट